खबरों के निश्पक्ष विश्लेशन के लिए सब्सक्राइब करें जन्तन्तर टीवी एड प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट राजपाल से मुलगात के बाद कंगना ने कहा कि मेरे साथ जो भी अन्याय हुआ उसे लेकर बात की है वो हमारे अभी भावक हैं यहाँ पर मुझे न्याय मिलेगा ऐसी उम्मीद है मुझे हमेशा से इस शहर ने बहुत कुछ दिया है लेकिन अचानक ऐसा बरताव हुआ मुझे राजपाल महोदया ने बीटी की तरह सुना है मुझे उम्मीद है कि न्याय मिलेगा हमारे देश की जो लोग हैं खास कर जो बच्चियां उनका सिस्टम में भरोसा बना रहे से इस बारे में मुख्यमंत्री को जानकारी देने की बाद भी कही राजपाल स्विशेपर केंद्र को एक रिपोर्ट भी देने वाले हैं मुझे जो भी मेरे साथ अन्याय हुआ है उसके बारे में बात की वो हमारे सब के गार्डियन है यहां पे जिस तरह से मेरे साथ सुलुक हुआ है उस बारे में मैंने वही बात की वही हमारी आज ब्रीफ जो भी वी मेटिंग हुई उसके बारे में मैंने उन्हें बताया And I hope that justice be given to me, ताकि जो हमारे देश के जो लोग हैं और जो बच्चियां है खासकर, उनका जो फेथ है, वो सिस्टर में रिस्टोर हो, और मैं कोई पॉलिटिशन तो हूँ नहीं, और मेरा कोई पॉलिटिक से लेना देना तो है नहीं. As a common person, as a citizen, as a, as somebody who has started from a scratch in this city, which has given me so much. आज अचानक से जब मेरे साथ अभधर भ्यावार हुआ है, तो I am very much privileged और यह मेरे भागे हैं, कि Governor Sir ने मुझे एक बेटी की तरह सुना, और मेरी जो भी है मुझे सहानुभूती थी, और मैं यह उम्मीद करती हूँ कि मुझे नियाय मिलेगा.